अगर किचन का काम जंजट लग रहा हो तो इन टिप्स के थूँ जरूर करें आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा है लो फ्रेंट कैसे आप सभी लोग आई हो ठीक ही होंगे वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा और अगर चाइनल पर पहली जिनको इसे खुला जोड़ने से खराब होने का डर रहता है तो अब हमें क्या करना है यहाँ पर हम ले लेंगे एक पेपर आप कोई भी पेपर ले सकते न्यूस पेपर या घर पे कोई भी पेपर पड़ा जरूरी नहीं है कि आपको फॉयल पेपर ही लेना है और आप इस व पेक कर दिया आप चाहें तो इस तरह पार्ट है वो काट सकते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से यह सील हो चुका है मैं आपको फिर से करके दिखाती हूं मेरे पास दाल का पैकेट है मैंने थोड़ी दाल तो जार में भर लिया बाकी के पैकेट को मै इस तरह से सील करके रख देती हूं जिससे क्या होता है दाल खराब नहीं होती है तो इस पैकेट में दाल थोड़ी थी तो मैंने इस तरह से इसे फोल्ड कर दिया है आप चाहें तो इस तरह जो पैक है वो काट के अलग कर सकते हैं और फिर से इसी तरह से पेपर रख के आप प्रेस कर लें तो आपका ये पैकेट फिर से पैक हो जाएगा और आपकी जो भी इसमें सामाने वो खराब नहीं होगा और आप इसी तरह से इस पैकेट को रख सकते तो मैं आपको दिखा रही हूं इस तरह से ला कर देखिए पैक हो चुक है और इसमें से डाल बिल्कुल भी किर नहीं रही है तो कैसी लगी मेरी ये टिपस अगर पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दे ये टिपस हमारा फ्रेंट्स रोटी को ले कर एगर मैं गरम रोटियां कहाने किसे नहीं पसंद होता है हर कोई चाहता है कि रोटी हमको गरम-गरम मिले है न तो कभी-कभी ऐसा होता है गैस खतम हो जाती है और इंडेक्शन भी सबके पास नहीं होता है तो रोटी को गरम कैसे करें तो रोटी को गरम करने के लिए एकदम यूनिक तरीका मैं आपके लिए लेकर आई हूं तो सबसे पहले प्रेस को अच्छे से गरम कर लें और जब प इस तरह से प्रेस कर देना है जैसे कपड़े प्रेस करते हैं बस ध्यान दीजेगा कि बहुत ज़्यादा देर तक इसे इस तरह से प्रेस नहीं करें नहीं तो रोटी बहुत ज़्यादा कड़क हो जाएगी इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा बस प्रेस को अच्छे से गरम कर लेना है ताकि हमको ज़्यादा टाइम नहीं लगे रोटी को गरम करने में बस दोनों साइट से आप इसे ऐसे गरम कर ले और गरम करने के बाद इसे आप डिब्बे में रख दे तो है ना यूनिक तरीका ये तो इंडिया का जुगार है तो पसंद आये तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दे ये टिप्स फ्रेंट्स हमारी मिक्सर के जार को लेकर है इसके बलेट की धार कम हो जाती जिससे हमारा मसाला महीन नहीं होता है तो इसके लिए हमें क्या करना है इस जार को हमें नमक से भर देना है और नमक से भरने के बाद हमें इसे एक बार मिक्सर में लगाकर गुमा लेना है बस आपको क्या करना है एक मिनट के लिए mixer को चलाना है और आप देखेंगे mixer चलाने के बाद नमक आपका वैसा ही रहेगा अगर मोटा है तो थोड़ा सा महीन हो जाएगा बट आपकी mixer के जो blade है वो तेज हो जाएंगे और परिशान न हो ये क्योंकि जो आपने नमक लिया वो भी खराब नहीं होने वाला उसको भी आप दुबारा रियूस कर सकते हैं तो यहाँ पर मिक्सर की जो बलेट है फिर से तेज हो चुकी है इस टिप्स को आप जरूर फॉलो करें और पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे थैंक्स पर वाचिंग